हाय गाइस, नमस्ते। आशा करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज लंच में मैं बना रही हूँ भरवा वाला करेले और दाल। दाल बना रही हूँ दो तरीके से, चने की दाल और मूंग की दाल दोनों मिला के। तो आधा घंटे के लिए दाल को भिगा के रख दिया था और छान के इस कुकर में डाल दिया हूँ और एक कटा हुआ टमाटर और आधा चम्मच मैंने नमक, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर और एक गिलास पानी डाल के एक सीटी आने तक हम चढ़ा देंगे गैस पे। आज मैं बना रही हूँ पतीला में चावल। तो कुकर में चावल नहीं बना रही हूँ आज, पतीला में, पतीला वाला चावल खाने का बहुत मन कर रहा था। तो पतीला वाला चावल थोड़ा सा खुली खुली सी, खिली खिली सी होती है ना, तो अच्छा लगता है। तो आज मैंने पतीला में बनाया और इसके साथ एक छोटा वाला एक करेले मैंने को यहाँ मार्केट में मिला, तो कभी भी भर के नहीं बनाया, तो आज भर के बनाऊंगी। तो ये करेले ना थोड़ा सा कड़वापन होता है, तो कड़वापन हटाने के लिए थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ा सा ऐसे मसल देता हूँ, तो थोड़ा सा कड़वा वाला पन वाला जो वाटर है वो निकल जाए। अब इसको थोड़ा सा मैं स्टीम लगा लूँगी और कड़वापन बिल्कुल भी ना रहे, तो इसको दो मिनट के लिए मैं स्टीम लगाऊंगी एक करेले को। अब थोड़ा सा कड़वा वाला आपको अच्छा लगेगा तो आप बिना ऐसे भी बना सकते हो, बिना स्टीम से भी, वो भी अच्छी लगती है। तो यहाँ पे दो मिनट के लिए हम इसको स्टीम लगाएंगे करेले को। और वहाँ पे मैं देख लेता हूँ चावल मेरा बन गया कि नहीं। तो ये वाली पतीला की जो चावल है, पानी है, सॉरी पानी है, तो पानी को मैं निकाल दूंगी। तो एक बार मैं दबा दबा के देख लेता हूँ चावल हो गया कि नहीं। चावल हो गया तो इसकी ना मैं पानी में निकाल दिया हूँ। और यहाँ पे प्याज, लहसुन और हरी मिर्ची काट लेता हूँ। प्याज और लहसुन थोड़ा सा मैं दाल में तड़का लगाने के लिए काटा और थोड़ा सा मैंने प्याज एक्स्ट्रा काट लिया था, तो मसाला वाला बनाने के लिए जो करेले में भरने के लिए। स्टीम मैंने दे दिया, दो मिनट हो गए, इसको बाहर निकाल लेते हैं। और ज़्यादा स्टीम देंगे तो करेला गल जाएगा, अच्छा भी नहीं लगेगा खाने के लिए। और इसमें तेल में थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ले लिया, बड़ा सा एक प्याज ले लिया हूँ, दो तीन हरी मिर्ची डाल के दरदरा सा मैंने पीस लिया। और इस इसमें एक चम्मच मैंने सौंफ ऐड किया। तो ये थोड़ा सा मैंने फ्राई कर लूँगी जब तक प्याज की पानी थोड़ा सा सूख ना जाए। और इसमें ऐड कर रहा हूँ धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर। और इसमें मैंने थोड़ा सा इसमें मैं डाला अमचूर पाउडर। अब हो सके तो कैरी भी यूज कर सकते हो इसमें। और एक आधा चम्मच मैंने यहाँ पे अमचूर पाउडर डाल के और अच्छे से हम मिला लेंगे। और मसाला भी हम अच्छे से फ्राई कर लिया हूँ, देखिए सूख गया है जो प्याज की जो पानी है, तो ये तैयार हो गई। इसको एक प्लेट में निकाल लेता हूँ ठंडा करने के लिए। कभी भी मैंने ये वाला करेले की भरवा नहीं खाया, ये वाले करेले की मैंने भुजी बनाई थी आलू के साथ, लेकिन कभी भी मैंने भरवा नहीं बनाया। लेकिन आज जो बनाया ना बहुत टेस्टी बनी थी, बहुत अच्छा स्वाद आया था इसको। बन जल्दी भी बन जाते, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, जल्दी पक भी जाते। और कड़वापन निकाल देने के बाद ना पता भी नहीं चला।
ना अच्छा स्वाद आया खाने में। तो इसको थोड़ा थोड़ा टॉपिंग बाहर ना निकल जाए तो धागा बाँध दूँगी। और यहाँ पे मैंने ना दो तीन स्पून सरसों का तेल में और इस करेले को फ्राई कर लूँगी। तो गैस का मैंने सीम रखा बिल्कुल भी और ऐसे ही थोड़ा सा मैंने ऐसे ही ढक दिया, बस दो एक मिनट के लिए मैंने ढक दी हूँ। और यहाँ पे थोड़ा सा मेरे पास दही पड़ा था तो मैंने बोला इसको भी रायता बना देती हूँ बूंदी डाल के। तो मैं इसको थोड़ा सा बीच में ऐसे चला दूँगी। स्टीम देने के से ना जल्दी पक जाते हैं और हल्का सा बस ज़्यादा दे तो इसको फ्राई करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो थोड़ा सा ऑयल में ये बन के रेडी हो जाते। और मैंने दाल में इसमें जो काटा था लहसुन और प्याज और हरी मिर्ची हल्का सा मैंने फ्राई करके और दाल को तड़का लगा दिया हूँ। जो ये साइड में करेले की जो ऊपर का जो छिलका नहीं निकाला था छिलका, तो जो वाले छिलका बच गई थी मेरे को डालना मैंने भूल गई। करेले जो फ्राई किया था मसाला उसमें डालना चाहिए थे लेकिन मैंने भूल गई अब, लेकिन ज़रूर इसमें डालिएगा, बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो ये वाला थाली में दिखाती हूँ क्या क्या बनाया। तो ये करेले बनाई, दो भरवा वाला करेले और चावल और दाल और बूंदी का रायता और प्याज और टमाटर की यहाँ पे सैलेड और जो रोटी वाला रोटी बनाया, रोटी वाला वीडियो मैंने नहीं दिखाया आपको। तो ये वाला जो recipe lunch की आप लोग को कैसे लगी कमेंट्स या लाइक ज़रूर करना। थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, आज के लिए बाय।